और राहुल प्रकाश हमारे संवाददाता ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। राहुल, Brihaspat Singh का जो बयान है उसके क्या मायने निकाले जाएं, क्योंकि कई बातें वो अपने बयान में कहते हुए नजर आ रहे हैं। एक तो ये कह रहे हैं सीधे तौर पर कि महाराज सरकार हिलाने की कोशिश कर रहे हैं, बीजेपी ने महाराजों को बड़ी जिम्मेदारी दी है। सबसे पहले तो इसी बात का मतलब समझने की कोशिश करते हैं।
देखिए, फिलहाल तस्वीर जो है, मैं इस वक्त छत्तीसगढ़ सदन में हूँ। सुबह से जो यहाँ का माहौल बना है राजधानी दिल्ली में, क्योंकि ये बात निकल कर आ रही थी कि पावर यानी दिखाई जा रही है, शक्ति प्रदर्शन हो रहा है, तमाम विधायक पहुंच रहे हैं। Brihaspat Singh जी की हमने बात करी, आपने वो भी सुना होगा। इस वक्त मैं जहां खड़ा हूं यहाँ पे करीब 25 विधायक पहुंच चुके हैं, 35 के करीब बता रहे हैं कि आएंगे, यहाँ से राजघाट जाएंगे। लेकिन जिस बयान की आप बात कर रहे हैं, जिस बयान के बारे में बृहस्पति जी पहले बता चुके हैं कि इस तरीके की स्थिति ना बने, क्योंकि गिराने की साजिश या बदलने की साजिश जो जिस तरीके से होती है, सरकार करती है, अपोजिशन करती है, वो नहीं चलेगा। मैं सीधा ही बात करता हूँ, अभी की ताज़ा तस्वीर क्या कहती है, जिस तरीके से ये कहा जा रहा है कि राजाओं को बरगलाने की कोशिश की गई है, वो क्या है?
देखिए, हमारे भारत देश के दिल्ली राजधानी से भारतीय जनता पार्टी के जो बड़े नेता हैं, बड़े दिमाग वाले हैं, ये लगातार जहां भी भाजपा की सरकार, गैर भाजपाई सरकार है, अन्य मतलब भाजपा के नहीं होकर दूसरे दल की सरकार है, उनको अस्थिर करने का लगातार दिमाग लगाते हैं और ये टारगेट करते हैं। ये लोगों ने तीन महाराजाओं को पहले टारगेट किया है, तीन राज्यों को। पहला उन्होंने टारगेट छत्तीसगढ़, Madhya Pradesh को किया, जो हमारे बहुत अच्छा कांग्रेस सरकार चल रही थी। ग्वालियर महाराजा को टारगेट करके उनको गुमराह करके और उन्होंने हमारी सरकार को गिराने का काम किया। दूसरा, उन्होंने पंजाब में हमारी बहुत अच्छा सरकार चल रहा था, वहाँ के पटियाला महाराज को उन्होंने गुमराह करके और हमारे सरकार को अस्थिर करने का काम किया। तीसरा टारगेट उनका है छत्तीसगढ़ के सरगुजा महाराज को, जो छत्तीसगढ़ की भारी बहुमत से नब्बे में से सत्तर सीटें कांग्रेस के पास है, उसको भी वहाँ के महाराज को गुमराह करके वहाँ की सरकार को अस्थिर करने का काम, गुमराह करके गिराने का काम साजिश रच रहे हैं। लेकिन सरगुजा महाराज, पटियाला महाराज और ग्वालियर महाराज के तक नहीं है, बहुत ही विद्वान है और कांग्रेस प्रति समर्पित है। उनका वहाँ दाल नहीं गलने वाला, वहाँ किसी भी कीमत पे सारे कांग्रेस के लोग एकजुट हैं, एक स्वर में, और वहाँ कांग्रेस सरकार गिराने में कामयाब नहीं होंगे।
दिल्ली के अंदर आप लोगों की दस्तक है, इससे पहले भी आप संख्या के साथ पहुंचे थे, अभी आपका प्लानिंग ऑफ एक्शन क्या है? क्या जो आला कमान है उनसे बातचीत हो पाई है, उनसे मुलाकात का कोई समय मिला है? क्या बात आपको लग रही है कि जिस तरीके की बात आप कर रहे हैं वो किस ओर इशारा कर रहे हैं, क्या स्थिति है?
देखिए, बहुत साफ आपको बता दूं, पिछले बार हम लोग जो आए थे सत्तर में से साठ विधायक हम लोग एक साथ लिखित में और मौखिक में भी सारी बातें अपने प्रभारी के माध्यम से हाई कमान को बता दिया था। बाकी विधायक और मंत्री लोगों ने सीधे जाके मिल के आ गया था, तो कहीं दूर दूर तक ये बातें नहीं है। और किसी भी कीमत पे एक व्यक्ति को खुश करने के लिए पूरे छत्तीसगढ़ की इतनी बड़ी भारी बहुमत से चल रही सरकार, पूरे देश का एकमात्र राज्य है जहां कांग्रेस के एक तरफा बहुमत है और सरकारें अच्छी चल रही है, पूरे देश में मॉडल के रूप में काम कर रही है, उस सरकार को अस्थिर करने पर विचार नहीं किया जा सकता और किसी भी कीमत पे स्वीकार नहीं हो सकता। और सारे हमारे कांग्रेस के नेता जो आए दिन विवाद बातें आती है, सारे प्रेस मीडिया में आता है, ऐसे हमारे देश के जो हमारे पार्टी के जो हाईकमान हैं, उनके जो कांग्रेस के प्रवक्ता सुरजेवाला साहब है, उसने कुछ ही दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सारी बातें खुलासा कर दिया है और उनके कहने के बाद, बोलने के बाद हम लोग पास बोलने के लिए कोई उचित नहीं मैं समझता।
क्योंकि अभी जो परिस्थितियां आपको लग रही हैं कि कुछ बदलने वाली है, ऐसा है या जैसा सरकार काम कर रही है बेहतर काम कर रही है?
मुलाकात नहीं हो पाती है तो इन विधायकों की आगे की रणनीति क्या रहेगी, जरा पूछिए इनसे।
ऐसा कुछ
अगर मुलाकात नहीं हो पाती है, अगर आला कमान से आप मिलने आए हैं, तो आगे की रणनीति क्या है आप लोगों की?
देखिए, अभी तो हम महात्मा गांधी जी के उधर वो करने के लिए जाएंगे। आज दो अक्टूबर है और देश में सौभाग्य से हम दिल्ली में हैं तो उनके दर्शन करेंगे। दूसरी बात, हमारे एक दो दिन के अंदर जो पुनिया सर हमारे लखनऊ से आएंगे, इसके बाद उनके माध्यम से हाईकमान तक बात हम लोग पहुंचाएंगे। प्रयास करेंगे कि उनसे मिल के बातें रखें, क्योंकि हमारे विधायक लोग एक महीने से लगातार कुछ भी काम ढंग से नहीं कर पा रहे, बड़े विचलित महसूस कर रहे हैं। पूरे पूरे टीम में से सिर्फ एक आदमी का लगातार बयान आना, लगातार बयान आना और जनता के बीच गुमराह करना और वह पोह की स्थिति बनाए रखने से बड़े विचलित हैं। इसलिए सारी बातें मिलकर हाईकमान से शेयर करना चाहते हैं।
अभी संख्या कितनी है आप लोगों की?
हमारे यहाँ अभी तक पैंतीस पैंतीस लोग पहुंच चुके हैं और बाकी विधायक आ रहे हैं। हम मिल बैठ के पहले आपस में सलाह करेंगे, इसके बाद हाईकमान से क्या बातें करना हम लोग बैठ के बात करेंगे।
आपने तस्वीर को समझा होगा कि किस तरीके की परिस्थितियों को बनाया जा रहा है, बयानों को बोला जा रहा है। कहीं ना कहीं उस बात को लेकर यहाँ पे तमाम जो विधायक हैं वो पहुँचे हैं, जो प्रभारी हैं उनका इंतजार होगा, जब वापस लौटेंगे उनके जरिए हाईकमान तक बात पहुंचाई जाएगी। यानी स्पष्ट है कि जो अटकलों का बाजार गर्म है कि परिस्थितियां बदली हैं, तमाम चीज़ें हो रही हैं, तो फिलहाल इनकी बातों से ये लगता है कि ये एक तरह से यहाँ मौजूद हैं उस बात को आगे रखने के लिए।
हम्म ठीक है, हम्म
जी।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।